अगर ये बात नहीं बोलेंगे तो मोदी जी खुश कैसे होंगे तो मोदी जी को खुश कर दे के लोग बोल रहे हैं उसकी प्रासांगिता बनी रहे इसलिए वो बोल रहे हैं पता चल जाएगा आने वाले समय में घर तो छिरान आई गया है प्रश्वे आदम ने जो मचली खाते हुए वीडियो डाला था उसको लेकर अब तक सियासत हो रही है यहां तक की देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी भी इस बात को लेकर लगातार प्रचार कर रहे है कल यह बात राजनाद सिंग ने मंच से कहा कि जब नवरातरी से पहले इस तरीके का वीडियो डालना यह नवरातरी में इस तरह का वीडियो डालना यह जो तपस्या करते हैं उनकी भावनाओं के साथ खेलवार करना हुआ यह बात राजनाद सिंग ने कल कहा शातिसात चिराग पासवान लगातार इस बात को कहा रहा है 40 सीट अन्डिय जीतने वाली है बिहार में 40 में 40 सीट अन्डिय जीतेगी इस बात को लेकर तजस्वी आदब ने कहा है घर तो छिन गया ना क्या होगा ये तो बाद में पता चलेगा लेकिन घर तो छिन गया चिराग पासवान बारा जनपद में रहते थे और उनको वहाँ से खाली करना पड़ा बंगला जो उनका चुनाव चिन था वो भी छिन लिया गया इन तमाम बातों को लेकर तरिस्वे आदब ने राजनाद सिंग के बयान को लेकर क्या कुछ कहा है पटना एरपोर्ट पर जब वो चुनाव परचार के लिए निकल रहते उस वक्त उनसे जब ये सवाल पुछा गया तो उन्होंने राजनाथ सिंग को लेकर क्या कुछ चिक कहा है चिराग पासवान के बारे में घर छिन जाने को लेकर किस तरीके से अपनी बातों को रखा है आप खुद सुनिए अगर ये बात नहीं बोलेंगे तो मोदी जी खुश कैसे होंगे तो मोदीदी को खुश कर देके लोग बोल रहे हैं उनकी प्रसांगिता बनी रहे इसलिए वो बोल रहे हैं लेकिन उन्होंने मुद्दे की बात तो नहीं की देश को रक्षा मंत्र की अगनी वीर जो योजना आया पूरा देश का नौजवान आहत हुआ है तो इस पर तो वो बात है नहीं कर लेगा है तो हम लोग सब लोग जो है जो आज़ाद से की आए है तो ठीक है अपना बोल करके गया है तो उसका ही काम अपना बोले है खुश कर देखे लिए तो इस पर जादा हम क्या बोड़ा चिराग पासवान कह रहे हैं कि 40 की 40 सीड जो है इस वार बिहार जो में इंडिये की सरकार जीते की चिराग पासवान कह रहे हैं तो नया के पता चल जाएगा आने वाले समय में घर तो चिरान आगया है चाहिए